नमस्कार मैं हूँ दिबांग एवीपी न्यूस के स्पेशल शो में आपका स्वागत है आज मेरे साथ बेहद खास मेमान दोहजार चौबीस चुनाव के बड़े चहरों में एक बीजेपी के अध्यक्ष जेपी नड़ा आपका स्वागत है नगत्य जी धन्यवाद इबांग जी यह बतेए कि एक राउंड तो चुनाव हो चुका क्या फीड़बैक है बहुत अच्छा फीड़बैक है हर एक सीट पर भारतिये जनता पार्टी के प्रतियाशी बहुत अच्छा कर रहे हैं और कुल मिलाकर के चुनाओ में भारतिय जन्ता पार्टी जिस तरीके से आगे बढ़ रही है जो हमारा लक्ष है उस तरफ हम अग्रेसर हैं तो मैं बहुत confident भी हूँ और लोगों के साथ बातचीत से जो मैं निशकर्ष निकालता हूँ भारतिय जन्ता पार्टी के और मोदी जी के पक्ष में यह चुनाओ आगे बढ़ रहा है यह जो नारा एक है अब की बार 400 पार यह क्या confidence है या इसमें over confidence भी है देखे कुल मिला करके जो मैं महसूस करता हूँ कि जन्ता ने वैसे जन्ता चुनाओ से 6 मेहने पहले अपना मन बना लेती है और जन्ता ने फिर से प्रधान मंतरी मोदी जी को प्रधान मंतरी बनाने का मन बना लिया है और इस मन के साथ साथ जन्ता भारत की को अटूट विश्वास उनके नेत्यतु पर और उसके साथ साथ यह मोदी जी की गारंटी गारंटी पूरी होने की गारंटी यह मन में उतर गया है लोगों के और इसलिए एक तरह से यह कहा जाए कि मददाता इस ओर अग्रसर है और हम लोग 303 बीजेपी ही पहुँची है और एलाइंस में हम आगे बढ़े हैं तो एंडिये चार सो पार करें यह स्थिती है और इस स्थिती को आगे बढ़ाने का काम पार्टी पूरी जोर शोर से कर र लेकिन यह हमारा पास्ट ट्रैक रिकॉर्ड कारिय और कारिकरपती बारंबार जनता का समर्थन उन सब चीजों को देख करके हम इस नतीजे पर आते हैं और इसको आगे बढ़ा रहे हैं राहूल गांदी तो कह रहे हैं कि आप 150 पर ही रुखने वाले हैं 150 पार नहीं होने व हैं ऐसा मुझे तो अनुभव नहीं है नहीं उनका ट्रैक रिकॉर्ड या उनका पास्ट रिकॉर्ड इस बात को बताता है कि कोई उन्होंने कोई बहुत बड़ा सोच समझ करके कोई वक्तव्य दिया हो जो उनको बताय जाता है वो आगे बोल देते हैं अब यही राहूल ज प्रश में कहते थे कि हम फ्रेड़ सो से ज्यादा सीटे ला रहे हैं हम 163 सीट लेकर के आगे हम आल टाइम रिकॉर्ड ब्रेक करके अपना ही रिकॉर्ड ब्रेक करके हम चट्यसगर में आ गए हम राइस्थान में आ जाए तो इनकी बात को सिरिश्ली लेनी की ज़ुरूरत नहीं है और मैं ही नहीं जनता भी नहीं लेती है मैं पूछ रहा हूं कि कुछ बयान जो वाइरल हुए इस चार सो की आंकड़े के बाद वो सम्मिधान बदलने वाले हुए उसमें फैजाबाद से आपके ललू सिंग जी खुद एंपी हैं उमीदवार हैं अरून कोविल हैं क्या है कदाप ही नहीं प्रधानमंत्री मोधी जी ने खुदी कहा कि मैं क्या टॉक्टर अंबेदकर भी चाहेंगे तब भी सम्मिधान नहीं बदला जागा सम्मिधान का मुल सुरूप और सम्मिधान के प्रति हमारा हमारा कमिट्मेंट पस्ट है और देश का कमिट्मेंट ह सब का commitment है इसमें कोई दो राय नहीं है जिन लोगं की आपने बात की इन सब से मैंने व्यक्तिकत रूप में बात की है अच्छा भाशन देते देते कई वार जोश में आकर के लाइन क्रॉस कर जाते हैं लेकिन प्रधान मंत्री मोदी जी ने बड़े सपश शब्दों का है और बता राश्टी अध्यक्ष मैं बड़े सपश शब्दों में भारत की जंता को यह बताना चाहता हूं कि ऐसी न कभी हमारी मनसा थी न है न रहेगी हम भारत के सम्विधान के प्रती कमिटेड हैं कमिटमेंट हैं यह आप भी जानते हैं कि constitutional amendments कभी कभी आती रहते हैं वो एक अलग चीज होती है लेकिन सम्विधान के मूल स्वरूप और सम्विधान की मूल रचना इसके प्रती भारतिये जंता पार्टी और भारत की जंता कमिटेड हैं और हम उसके सा पूरी ताकत के साथ खड़ें इसलिए आपके माध्यम से आपके चैनल के माध्यम से आपने बहुत अच्छा प्रती पूछा यह सदा सदा के लिए दिमाग से लोगों के निकल जाए कि कभी किसी तरीके के हम सम्विधान के परिवत्तर की बात सोच सकते हैं और जिन लोगों खत्म हो जाएगा चाहे वो ST हों चाहे SC हो या OBC हो यह इसलिए 400 सीटे मांग रहे BJP कदापी नहीं कदापी नहीं मैं आपके माध्यम से बड़े स्पश शब्दों में कहना चाहता हूँ लंबे समय से यह प्रयास हुआ है कि भारतिये जनता पार्टी को के बारे में अनरगल प्रचार करके उसको लोगों को भ्रमित किया जाए भारतिये जनता पार्टी को अब ट्राइबल ये paint करने का प्रयास होता है और इसका सारे काम में ये जो इतने भी विभाजनकारी ताकते हैं डिविजिप forces हैं ये सब डिविजिप forces राष्टरवादी ताकतों को जो राष्टर को एक इकठा रख सके ती व्रिगती से आगे बढ़ाने में सब का साथ ले सके ऐस विश्वास दिलाना चाहता हूं कि यह एक विश्यस डिजाइन है और भारतिय जनता पार्टी को मिलाइन करने का एक शड्यंत्र है और भारतिय जनता पार्टी कभी भी हमेशा रिजर्वेशन के पक्ष में रही है और अभी भी जो 10 years के extension हुआ वो नरेंदर मोदी जी के टाइ पर हुआ तो हम रिजर्वेशन के पक्षदर हैं धलितों के हित में जितना काम मोदी जी की सरकार ने किया है किसी भी सरकार ने नहीं किया है ट्राइबल्स के हित में जितना काम मोदी जी की सरकार ने किया है किसी ने नहीं किया है सबने लिफ सर्विस की और इसलिए यह बात बहुत स्पष्ट है और मैं चाहूंगा कि आप भी आगे इस बात को बढ़ाएं गोशना पत्रों की बात करें तो आप देखें कॉंग्रेस का जो गोशना पत्र है उसमें उन्होंने तीस लाख सरकारी नौकरियों की बात कही है उन्होंने ये कहा है कि जो मनरेगा है उसमें चार सुर रुपे देने की बात कही है उन्होंने ये भी कहा कि किस तरीके से MSP जो है उसका वो एक गारेंटी दे MSP लागू करने की बीजेपी के जो गोशना पत्र में इस तरह के से जिनको लोक लुभावन वादे जो है वो नहीं दिखाई देते हैं देखिए सबसे पहली बात तो यह है कि चाहे कॉंग्रेस पार्टी हो या अन्य पार्टिया है दिबांग जी यह सब बॉखलाहट में भी है हताशा में भी है फ्रस्ट्रेशन भी है और फ्रस्ट्रेशन में सत्ता में येन केन प्रकारेंट किसी भी तरीके से कम वोट में आने के प्रयास के लिए जनता को गुम्रा करके लोग लुभावने बातें करके उनका वोट लेने का हासिल करने का प्रियास करते हैं मैं यहां यह भी कहना चाहता हूं कि इनको कभी भी what is right for the country कौन सी चीज देश के लिए उपयोगी है ये इनका मापदन नहीं रहा है इनका मापदन नहीं रहा है कौन सी चीज मुझे सत्ता में लाने में मददगार हो सकती है भारतिय जनता पार्टी ने मोधी जी के नेतुत में 10 साल में भारत की तस्वीर बदलने में बहुत बड़ा योगदान किया है और इसलिए आपने देखा होगा इनका मैनिफेस्टो आपकी न्यूज के लिए दो से तीन घंटे की जिंदगी थी सिर्फ लाइफ टू तो थी आवर्स वेराज दी कमिट्मेंट गिवन भारतिय जनता पार्टी बिकेम डिवेट अडिवेट अडिश चिल कंटिविग तो यह क्या बताता है सीरियसनेस भारत की जनता किसकी बात को सीरियसली लेती है मोदी जी के मुझे से निकला हुआ विशे है वह लकीर बन जाता है वह एक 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 जामपल बन जाता है वह होके रहेगा मोदी की गारंटी पूरी होने की गारंटी होती है इसलिए हम जो कहते हैं वो करने के लिए कहते हैं हम जो कहते हैं देश भी उसको विश्वास इसी तरीके से करता है कि ये हो जाएगा, होगा क्योंकि बीजेपी ने कहा, मोदी जी ने कहा ये होगा तो हमारी commitment जो हैं और दूसरी बात ये freebies की बात करते हैं हम empowerment की बाते हैं ये बताई कि बड़ी चर्चा है one nation, one election की क्या इससे चुनावों में जो खर्च होता है उसमें वाकई में कमी आएगी? देखे, ये कमी ही नहीं आएगी ये तो ये तो एक इसका एक पक्ष है एक बहुत बड़ा पक्ष है आप जड़ा दिवांग जीस पर रिसर्च करवाईए how many man days five years में code of conduct में जाता है कितने man days code of conduct के तरफ तो administration पंगू होता है एक तरीके से administration थमसा जाता है और development का process रुख जाता है projects रुख जाते है सारे काम रुख जाते है और हमारे हाँ कभी न कभी मैं 2020 से अध्यक्ष हूँ हर तीसरे मेंने कोई चुनाओ लड़ा रहा हूँ और हर तीसरे मेंने कहीं ने कहीं चुनाओ हो रहा है और फिर उसके आद municipality का चुनाओ अलग फिर उसके बाद पंचायतों का चुनाओ अलग यह सारा process चलता है तो सबसे पहली बात तो यह है कि one nation one election का एक बहुत बड़ा वो बनता है कि once for all एक साथ election हो और election के बाद देश तीवर गती से विकास की गारी पकड़े और यह जो code of conduct घड़ी घड़ी लगता है इस से रुपने का होगा दूसरी बात जो आपने कही बिल्कुल सही बात है कि election में पैसे खर्च होते हैं और समय भी लगता है political parties भी involved होती है अब यह खर्चा कितना बढ़ जाता है कितना गुना बढ़ जाता है तो यह सब चीजों का भी बहुत बड़ा उस पर असर परता है और इसको इस दृष्टी से देखना ही चाहिए कि one nation one election होना चाहिए इसी से जो जुड़ा हुआ मुद्धा है वो electoral bonds का है जिस पर सुप्रीम कोड ने रोग लगाई Congress का कहना है कि एक तरीके से ये बीजेपी के लिए उगाही का काम किया बीजेपी ने इसके जरीए एक तरीके से धंदा बन गया इसको आप कैसे देखते हैं और ये ध्यान में रखते हुए कि ये जब लाया गया था तब इन बातों का ध्यान नहीं था क्या ये transparency का इस सवाल नहीं है level playing field भी होना चाहिए देखिए सबसे पहली बात मेरा प्रशन ये है कि 70 साल इससे पहले क्या हो रहा था इस पर कॉंग्रेस जवाब देगी what was going on for the last 70 years under your leadership आप 70 साल से black money और cash के में generation करके आप इस देश में अव्यवस्था और black money फैला रहे थे और black money के आधार पर आप चुना उला रहे थे भारतिय जन्ता पार्टी का नियत और नियत से निकली हुई नीती बड़ी सपश्ट थी कि यह black and white में आना चाहिए और इसी प्रोसेस को लेकर के बिल लाए उसमें अरुन जेटली जी finance minister थे वो लेकर के आए थे उसमें डिबेट्स हुई थी दिबांग जी आप उन डिबेट्स में कॉंग्रेस का आप पक्ष पढ़ लीगे सब ने तारीफ की थी सब साथ खड़े हुए थे और यह प्रोसेस इसलिए किया गया था कि political parties को चंदा देने वाले लोग वह ब्लाक में कैश में या अंडर ग्राउंड अंडर हैंड यह न हो सामने आए पारदर्शिता हो ट्रांस्परेंसी हो और ट्रांस्परेंसी के साथ वो मिले इस वेवस्था को आगे बढ़ाने का काम दिया हम सुप्रीम कोट के observations को और उनके decision को मानने करते हैं उनको सुप्रीम कोट के decision को हम respect करते हैं and we obey by the decision of Supreme Court लेकिन इसके पहले की वेवस्था क्या थी और कोई नई वेवस्था आई है तो उस नई वेवस्था में कुछ ख्वामिया होंगी उन ख्वामियों को आज जो आप जो चर्चा कर रहे हो इसका पैसा उसका पैसा या आप क्यों कर पा रहे हो यह इसलिए कर पा रहे हो क्योंकि इन कंप्रियों ने बांड्स करीदे हैं तो अब इसमें से जो वेवस्था निकली है उसमें सुधार होने की गुंजाईश हमेश वोड से हैं. हमाद भी पार्टी केम्पेंग रही है, आपने मुक् defense को जेल में बंद कर दिया है. क्या दिल्ली की साथ सीटें हैं नने आपके पास हैं, क्या उसका असर आपको दिखाए देगा चुनाओ में? यह सब से पहली बात तो यह है कि जेल का जवाब वोट से इसिको हम पहले हिट इसी को हम दिल्ली की जनता के सामने इस पस ड्रूप में रखे रहे हैं और रखेंगे जेल का जवाब वोट से नहीं ब्रहष्टाचार का जवाब वोट से देना है बहरत ये जनतापार्टी के पक्ष में जाएगा साथो की साथो सीटे आज दिन तक नहीं देखी मैं चुनाओं नहीं लड़ूंगा, मैं पार्टी नहीं बनाओंगा, मैं बंगान नहीं लूँगा, मैं बंगले नहीं लूँगा, मैं मनीश मैं भी तेरा सगा नहीं लगता, मेरे को भी जेल में डाल देना, मैं फलाने की नोक पर रखता हूँ अपनी सरकार इसको उस्तीफा दूँगा आज जेल में बैठ करके सरकार चला रहे हैं ये काहे का और कोर्ट ने कह दिया कि कोर्ट डास नॉट फंक्शन और पुलिटिकल कंसिडरेशन्स राजनेतिक कंसिडरेशन पर कोर्ट फंक्शन नहीं करता है कानून कानून की भाषा में जवाद देना होता है सुप्रिम कोर्ट ने कह दिया मनी ट्रेल हैं और हाई कोट ने बेल देने से इंकार कर दिया अब sympathy दिल्ली की जनता बड़ी समझदार है जानती है और उन तक सारी बातों को सही रूप में रखने में भारतिय जनता पालिटी सक्षम है इसलिए भारतिय जनता पालिटी सकाम को करेगी आखिर में ये पूछ रहा हूँ कि चार जून को जब नतीजे आएंगे उसके बाद पिर आपका टर्म भी अध्यक्ष के रूप में खत्म होने वाला है क्या आप दुबारा से केंदर में मंत्री के रूप में दिखाई देंगे मैं कभी भी और हमारे हां सबको मैं ही समझाता हूँ कि आप कभी भी किसी को किसी भी तरीके से अपने रोल के बारे में मत तैह कीजिए आपका काम है पार्टी की सेवा करना तो मैं पार्टी की सेवा कर रहा हूं करता रहूंगा और मैं एक बात और भी बता देना चाहता हू कि अध्यक्ष न रहने के बावजूद भी इसी तारकत के साथ पूरी ताकत के साथ पार्टी के लिए काम करता हूँ प्रभारी प्रदेशों का मैं ही रहा, जम्मू कश्मीर से लेके केरल टक्कम है, प्रभारी रहा बतोर मंत्री होते हुए भी, तो पार्टी मेरा फर्स्ट लव है, फर्स्ट अफेक्शन है, तो उसको हम पूरा करते हैं, इसलिए जो भी हमको पार्टी तैक करेगी, मैं करूग वो चहरा तो नहीं दिखाए दिया, पर आपने बहुत सयम से जवाब दिया